इतने सालों से हम सोच रहे हैं, पाँच छः साल से सोच होगा ना। है बट वो भी पॉसिबल नहीं हो हेलो गाइस, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. तो ये करीबन रात के आठ, साढ़े आठ का क्लिप है और मैं अभी खाना बना रही हूँ। तो सब्जी मैं बना रही हूँ मटर और यहाँ पे थोड़ा सा पनीर मेरे पास था और मैंने इसमें एक दो आलू भी मिक्स किया है। तो ये मेरी सब्जी बन रही है। दूसरी साइड में मैंने मिल्क भी गर्म कर दिया अभी। और यहाँ पे जो पनीर था ना उसको मैं ऐड कर रही हूँ। आटा भी मैंने गूँध लिया है तो उसको भी रख दी हूँ। उसके बाद जब ये सब्जी में पानी वानी डाल दूँगी ना, उसके बाद फिर मैं रोटी बनाऊँगी। तो फटाफट मैं अभी खाना बना रही हूँ। सब्जी में ज़्यादा कुछ था नहीं और ये अभी गए हुए हैं सब्जी लाने के लिए। तो सब्जी जब लेके आएंगे, यहीं बस सब्जी बची हुई थी तो मैं सोची कि चलो आज यहीं बना देते हैं। और उसके बाद अभी तवा को मैं वॉश करके और फिर मैं अभी रोटी बनाना शुरू कर दूँगी, क्योंकि टाइम हो गया था खाने का, भूख भी लग गई थी और स्पर्श को थोड़ी सी भी ना भूख ऐसे बर्दाश्त होती नहीं है। और ये भी अभी आ चुके थे और हमारा कुछ डिस्कशन हो रहा है। एक्चुअली हमारा ना कुछ प्लान बन रहा है, इसी टाइम से बन रहा है। तो ये अभी टिकट ले रहे थे और वो तो इसी Blog में आपको पता चल जाएगा कि हम कहाँ के लिए हम जाने की मतलब चाह रहे हैं। तो अभी हमारा जो टिकट मिला है ना वो वेटिंग में है, तत्काल ये लिए, तत्काल में भी वेटिंग में मिला है। तो कुछ भी ऐसा लग नहीं रहा हमें कि हमें जाना है कि नहीं जाना है। तो इनको भी भूख लग गई थी, ये बोल रहे थे ना कि जल्दी जल्दी से खाना बना दो, रोटी बना दो, क्योंकि स्पर्श एक बार रोने लगा था कि मम्मा मुझे रोटी सब्जी दे दो। तो सब्जी तो लगभग मेरी बन चुकी है, पाँच मिनट बस लगेगी। रोटी भी जैसे बनती जाएगी ना, मैं गर्मा गर्म इनको भी देते जाऊँगी, स्पर्श को देते जाऊँगी। और मैं ऐसे ही करती हूँ ना, इनको और स्पर्श को खाना दे देती हूँ और फिर फटाक से जो रोटी बनती है ना तीन या चार, वो मैं लेके बैठ जाती हूँ, मैं भी साथ में ही खाना खाने के लिए। और रात का खाना तो हमारा एक ही टाइम ऐसा होता है कि हम साथ में खाना खाते हैं, बाकी सुबह का और दोपहर का तो हमें, मुझे और स्पर्श को अकेले ही खाना होता है।
ये इग्नोर करता है जब भी मैं मिल्क देती हूँ उसको। अभी दो दिन से कॉर्नफ्लेक्स ख़त्म है, ला भी नहीं पा रही है, टाइम भी नहीं मिल रहा है और ये मुझे इग्नोर करता रहता है। मैं मिल्क बोल रही हूँ पी लो पी लो, उसी तरह से अपने कॉपी पे लिखते जा रहा है। ये लो पहले मिल्क फिनिश करो फटाक से, क्योंकि सुबह के अभी साढ़े नौ हो चुके हैं, ये देख रहे हैं। और क्योंकि इधर से धूप है ना तो अच्छे से क्लियर वीडियो नहीं आती है। और इधर मैं बैठी हूँ तो ठीक है। गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे आप लोग? Welcome back to my channel. तो आज आ, मैं अभी आ, किचन में घी बना रही हूँ। मतलब थोड़ी सी मलाई थी आ, तो मुझे लगा कि वो ख़राब ना हो जाए, क्योंकि इस बार ना मैं मलाई ज़्यादा इकट्ठी नहीं कर पाई। बीच में मैं सैंडविच बना दी थी मलाई की, इसीलिए तो मैं उसको सोची कि थोड़ा सा ही निकले, उसको मैं निकाल देती हूँ। पी लिया मिल्क? वाह, गुड बॉय स्पर्श हो गया है। हाँ गुड बॉय हो गया है। <laughs> हाँ पानी मैं दे रही हूँ आपको। तो छोटी वाली कढ़ाई में बना रही हूँ क्योंकि मिल्क ज़्यादा, एक मिनट में लाइट ऑन कर लूँ। देखिए इतना सा बनाई हूँ।
ये और अभी मैं जो सब्जी में बनाई हूँ, ये साग बनाई हूँ, ये है पालक का साग। तो ये बन चुका है कढ़ाई खाली करके और मैंने रखा है अभी। और इसको मैंने बाउल में, कोई भी मैं खाना बनाती हूँ तो खाली करके मैं बाउल में रख दिया करती हूँ। और बड़े वाले बर्तन जो है ना उसको निकाल दी हूँ। रात में दही जमाई थी तो ये मैं आपको दिखाती हूँ दही। बहुत अच्छी दही जमी है, थोड़ा सा पानी निकला है बट बहुत ही गाढ़ी दही जमी है। तो ये दही भी हो गया है और ये बस हो जाए ना, फिर मैं अभी जा रही हूँ कपड़े लगाने के लिए, धोने के लिए। तो ये धीरे धीरे बनता रहे।
तो कुछ कपड़े फोल्ड करी ताकि जगह बन जाए। ये सारे कपड़े भी मैं उतार के भी ले जा रही हूँ क्योंकि ये सूख गया है और कुछ देर पहले मैंने इसको वॉश किया था। और इसमें से कुछ कपड़े जो मोटे मोटे वाले हैं, उलन भी मैंने कुछ वॉश किए हैं। जो मोटे मोटे वाले हैं वो एक आध नहीं सूखे हैं, बाकी तो सारे लगभग सूख ही चुके हैं। और शूज़ वगैरह भी मैंने वॉश किए हैं, स्पर्श के भी शूज़ मैं अपने भी शूज़ वॉश करी हूँ क्योंकि वो जब मैं देखी ना तो वो गंदा पड़ा हुआ था। तो सारे कपड़े अभी उतार कर, और धूप इतनी तेज़ थी ना कि धूप की तरफ तो देखा भी नहीं जा रहा है, ऐसी हालत हो जा रही है। और सारा मतलब निकलने में ना दो मिनट में ही पूरा बॉडी गर्म। तो यहाँ पे जो कपड़े फोल्ड करी हूँ इसको मैं भी हटा दे रही हूँ और बैग भी अभी हम लोग निकाल चुके हैं। इनको ही मैंने बोल दिया था कि बैग आप निकाल दो, कुछ भी अभी कंफर्म कुछ नहीं है, हमें जाना है नहीं जाना है। और आप लोग सोच रहे हो कि कहाँ मैं जाने वाली हूँ, तो हम लोग पता है मैं हम लोग ना मतलब छः सात साल से सोचते हैं कि हम लोग वैष्णो माता जाने के लिए, बट ये पॉसिबल ही नहीं हो पा रहा था। और अचानक से कल रात में मतलब ऑफिस से ना कल दोपहर में ये मेरे को फ़ोन किए कि चलना है, तो हमारा मैं तो सोच रही थी जाने के लिए, लेकिन मैं ना अप्रैल में सोच रही थी कि नेक्स्ट मंथ में जाऊँ, नेक्स्ट मंथ जाने का मैं सोच रही थी, लेकिन अचानक से इन्होंने फ़ोन किया और बोलते हैं कि आ, चलते हैं, तो मैं फिर मना नहीं कर पाई। मैं बोली देखते हैं अगर पॉसिबल हो तो चलते हैं, क्योंकि हमारे पास ना टिकट है, कुछ भी ऐसा नहीं है कि हम लोग जल्दी जल्दी मतलब चले जाएं। टिकट इन्होंने किया है तत्काल, बट वो भी कंफर्म नहीं है। तो बस आज ही अगर जाएंगे तो आज शाम को ही हम निकलेंगे और ज़्यादा टाइम भी हमारे पास नहीं है। बस ये सारे कपड़े मैं इसलिए आ, मतलब प्रेस कर ले रही हूँ, अगर हमें निकलना पड़े तो ऐसा ना हो कि मतलब फटाक फटाक मैं कपड़े लेके निकल जाऊँ, इस तरीके से हो जाए। और इन्होंने अभी अभी कॉल किया था कि टिकट भी कंफर्म नहीं हुआ है, आता हूँ तो देखता हूँ कि करना क्या, ऑफिस से ये गए हुए थे। तो बस मैं भी कपड़े फोल्ड करके और पैक कर ले रही हूँ, अगर जाना होगा तो ठीक है, अगर नहीं जाना होगा तो फिर देखते हैं, वो तो शाम शाम को पता चलेगा।
तो यहाँ पे मैं अपने जीन्स जो हैं वो अभी प्रेस कर ली हूँ। स्पॉश के कपड़े हैं, मेरे कपड़े हैं, ये सब मैं प्रेस कर ली हूँ और इनका कुछ भी भरोसा नहीं है, इनके कपड़े तो अभी अभी आएँगे तो रखेंगे, अगर जाना होगा तो। तो स्पॉश के जीन्स वगैरह भी मैं अभी प्रेस कर ले रही हूँ और पहले मैं कपड़े बाहर ही दिया करती थी प्रेस करने के लिए, लेकिन जब से कोरोना आया और कुछ लोग भी मेरे सब्सक्राइबर जो है ना वो भी कमेंट्स करते कि दी घर में ही प्रेस क्या कर लो, कर लिया करो कपड़े को, थोड़े से जो सेविंग होती है वो सही रहता है हमारे लिए, हमारे पैसे थोड़े से बच जाते हैं। तो मुझे भी लग कहीं ना कहीं लगता है कि हाँ यार, अगर हम घर पे कपड़े अगर एक बार में नहीं होता है तो हम दो चार बार में करके प्रेस कर सकते हैं ना। तो मैं अभी ना ज़्यादातर घर पे ही कपड़े प्रेस करने लगी हूँ और अभी इनका अगर इनको मन होता है तो ये अपना खुद कर लेते हैं, नहीं तो बाहर दे देते हैं। तो यहाँ पे एक बैग में मैंने सामान रख लिया है, मतलब कपड़े उपड़े ही हैं, तो मैंने सोचा कि चलो पैक करके रख देती हूँ और उसके बाद ये ऑफिस से आएंगे तभी मालूम चलेगा। तो ये एक बैग ही सामान हो रहा है और उसके बाद ना फिर मैं सब्ज़ी भी अभी बनाने लगी हूँ, शाम का टाइम हो गया है तो ऑफिस से भी अभी ये आने वाले थे। सब्ज़ी बनाऊँगी, आटा गूंद के रख ली हूँ, तो मुझे पराठे भी बनाने हैं। अगर जाना होगा तो ये खाना हम लेके जाएंगे, नहीं जाना होगा तो हम यहीं पे खाना खा लेंगे। तो आज का Blog भी ना मैं ज़्यादा शूट नहीं करी, इसलिए नहीं करी क्योंकि दिमाग में बहुत ज़्यादा टेंशन था कि जाएंगे कि नहीं जाएंगे। और अगर हफ्ते भर दस दिन पहले, एक महीने पहले से प्लान रहता है कि जाना है हमें, तो थोड़ी सी अलग ही अलग ही फीलिंग रहती है ना, पैकिंग करना है, ये करना है, वो करना है। और आपको कल आज शाम को निकलना है और आपको दोपहर के टाइम या फिर सुबह के टाइम पता चले कि हमें जाना है, तब सोचो कि आपके अंदर कितना मतलब घबराहट होने लगती है ना। तो इस टाइम पे ये ऑफिस से आ चुके थे और हमारी जो टिकट थी वो भी कंफर्म नहीं हुई है, ये बहुत ज़्यादा परेशान थे। हमारी तत्काल मतलब कुछ भी नहीं था हमारे पास। और यहाँ पे मैं इनसे ही डिस्कशन कर रही थी कि अब हम लोग क्या करें, अब हमारा तो लग ही नहीं रहा है कि हम लोग जाएंगे। तो यहाँ देखिए ना, ये बस लगे हुए थे लैपटॉप पे, एक डेढ़ घंटे कम कंटिन्यू लगे हुए थे। और ये भी ना बस की टिकट देख रहे थे कि सोचो इस टाइम पे हमें घर से निकलना था और इस टाइम पे हमें मालूम चला कि हमारा टिकट कंफर्म नहीं है, हम कार से जाने वाले थे, वो भी हमारा हो गया कि हमें कार से भी नहीं जाना है, नहीं तो हम कार से रेडी थे, बट हमारे साथ जो जा रहे थे ना वो फिर मना कर दिए कि हमें नहीं जाना है। बहुत ज़्यादा टेंशन में थी, मुझे अब नहीं लग रहा था कि मैं जाऊंगी, खाना वाना सब कुछ बना के रख दी थी।
और बस की भी टिकट अगर हम दोपहर तक बोल रहे थे कि तीन बजे तक भी मालूम चलता कि हमें कार से नहीं जाना है तो हमें बस की टिकट शाम की मिल गई होती। बट होता है ना कि जो होना होता है वो होके ही रहता है। तो बस बात।
रात के बज गए हैं नौ और मैं स्पर्श और ये सब लोग रेडी हो चुके हैं। आ, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई हमें आ, मतलब टिकट बुक करने में। सोचो कि हमारा ट्रेन कैंसिल, सब कुछ कुछ नहीं था, फिर भी अभी बस का टिकट मिला है, वो भी रात के दो बजे है। तो हम ना नौ बजे निकलेंगे यहाँ से, क्योंकि यहाँ सेक्टर फोर्टी थ्री जाना है हमें, हमारे घर से थोड़ा दूर पड़ता है सेक्टर फोर्टी थ्री।
तो इस टाइम पे मतलब अभी नहीं निकलेंगे, एक घंटे में निकलेंगे और वहाँ हम जाएंगे। वहाँ से बस डायरेक्ट कटरा की उन्होंने बुक की। एक्चुअली लास्ट लास्ट में ऐसा हुआ ना कि आ, मतलब हमें कार से भी जाना था बट कार से भी नहीं जा पाए। फिर ऑप्शन हमारे पास कुछ भी नहीं था। अगर हम कल बस की टिकट बुक किए होते तो शाम की हमारी टिकट मिल गई होती, दोपहर में बुक किए होते तो शाम की मिल गई होती। बट ऐसा सिचुएशन आ गया कि हमारा मतलब बस का टिकट ऐसा लगा हमें कार से जाना है, कार से जाना है, बट वो भी पॉसिबल नहीं हो पाया। फिर अभी इस टाइम पे बस का टिकट शाम शाम में किए हैं, छः बजे, साढ़े पाँच छः बजे किए हैं बुक ये। तो बस मिल गई है। दो बजे हमारी बस है, हम वहाँ जाएंगे, वेट करेंगे, क्योंकि बोलते हैं ना कि इतने सालों से हम सोच रहे हैं, पाँच छः साल से सोच रहे हैं, और बस यही होता है, बोलते हैं ना कि माता रानी जब बुलावा आता है तब भी हम जाते हैं। तो बस वहीं मतलब ऐसा लग रहा है पहुंच जाएं तब की बात है। तो ये Blog I think अब कब शेयर करूँगी नहीं पता, आ, तो जब शेयर करूँगी तो आप लोग को मिल जाएगा। बाकी मैंने आ, एक Blog एडिट करके भी शेड्यूल पे लगाया है, क्योंकि हम कल मॉर्निंग में वहाँ पहुँच जाएंगे आठ नौ बजे से, मतलब अभी रात का टाइम हो रहा है ना, कल मॉर्निंग में हम कटरा पहुँच जाएंगे और उसके बाद हम दोपहर से चढ़ाई भी शुरू कर देंगे अपना। तो ये Blog हो सकता है कि लेट आए, तो आप लोग के साथ अच्छे अच्छे Blog अभी बनाऊंगी, आप लोग ज़रूर देखना। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो। स्पष्ट बोलो जय माता दी, जय माता दी।
माता दी।
तो मैं कोशिश करूँगी पूरा Blog वहाँ का शूट करने का, मतलब जितना हो पाएगा, क्योंकि चढ़ाई आधा चढ़ाई तक तो मैं Blog शूट कर लूँगी, then नहीं हो पाता है उसके बाद ना, जब हम वापस लौटते हैं बहुत ज़्यादा थकावट हो जाती है।
तो फ्रेंड्स, इस Blog को मैं यहीं तक कंटिन्यू रखी। इसके बाद का जो Blog है आपके साथ नेक्स्ट Blog में शेयर करूँगी। मिलती हूँ अगले Blog में। बाय।